हेलो गाइस, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि financial management क्या होता है। financial management यानी फाइनेंस को मैनेज करना, यानी कि पैसे को मैनेज करके चलना, इसे हम कहते हैं financial management की एक बिज़नेस के अंदर फाइनेंस को कैसे मैनेज किया जाता है। देखिए, इसको हम एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं जिससे लिटरली बहुत ही इजी लैंग्वेज में आपको समझ में आ जाएगा। तो देखिए, जैसे हमारे पास एक बिज़नेस हमने स्टार्ट किया है, जैसे हमने एक बिज़नेस स्टार्ट किया है, लेकिन उस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए हमें पैसे की नीड होगी ही होगी। बट हमने क्या किया, जितना पैसा हमारे पास था वो सारा हमने अपने बिज़नेस में इन्वेस्ट किया। बट अब हमें और भी पैसों की नीड है, तो अब हम क्या करेंगे, अब हम ये करेंगे कि जो भी हमारे रिलेटिव हैं या फ्रेंड्स हैं या जानकार हैं, उनसे लेंगे पैसा और अपने बिज़नेस में इन्वेस्ट करेंगे। जब हम अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव, जानकार से पैसा लेंगे, उस प्रोसेस को हम कहेंगे फाइनेंसिंग डिसीज़न। उसे क्या कहेंगे, फाइनेंसिंग डिसीज़न। एंड जब हम अपने रिलेटिव से, फ्रेंड से, जानकार से पैसा लेंगे और उसे बिज़नेस में इन्वेस्ट करेंगे तो उसे कहेंगे इन्वेस्टमेंट डिसीज़न। उसे कहेंगे इन्वेस्टमेंट डिसीज़न। सम, इतना समझ आया? किसी से पैसा लिया तो फाइनेंसिंग डिसीज़न, पैसे को बिज़नेस में इन्वेस्ट किया तो इन्वेस्टमेंट डिसीज़न। अब जो वो पैसा है उसे हम जब इन्वेस्ट किया तो उससे कुछ ना कुछ हमें प्रॉफिट तो होगा होगा प्रॉफिट होगा। जो वो प्रॉफिट होगा उसे हम जितने जितने पैसे हमने जिस जिससे लिए हैं उसके हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, उसे कहेंगे डिविडेंड डिसीज़न। उसे कहेंगे डिविडेंड डिसीज़न। लिटरली यही मतलब था financial management का, कुछ नहीं है। financial management बस इतनी इजी लैंग्वेज में यही है कि फाइनेंस का मैनेज करने को ही financial management कहते हैं। आई होप कि आपको financial management का मीनिंग समझ आया होगा। Thank you.